Welcome to Ishani videos. Kumkum Bhagya का आज का एपिसोड तो आपने देखा ही होगा, और अगर नहीं देखा तो कोई बात नहीं, आप zee tv और जी फाइव ऐप डाउनलोड करके कभी भी एपिसोड देख सकते हैं। आने वाले एपिसोड में अभी और प्रज्ञा के मिलने का वक्त फिर से एक बार आ चुका है, लेकिन ये मोड़ लाएगा काफी बड़ा ट्विस्ट। अब आखिर में ऐसा क्या आएगा कहानी में ट्विस्ट, चलिए हम आपको बताते हैं। और साथ ही साथ अब रणवीर को एक अलग ही जगह फंसाने के लिए, ताकि वो प्राची से दूर रहे, उसकी यहाँ पर शादी की तैयारी शुरू होने वाली है, उसको हम बताएंगे आपको बोनस पॉइंट के तौर पर। लेकिन अब कहानी में सबसे बड़ा ट्विस्ट आएगा जब यहां पर प्रज्ञा अपने गुस्से का सारा का सारा यहां पर इल्जाम मेहरा पर लगाने वाली है। अब आखिर में दोनों का आमना सामना होगा, क्या अभी और प्रज्ञा मिल पाएंगे? क्या यहां पर प्यार का इजहार हो पाएगा यहां पर रणवीर और प्राची के बीच में, या फिर नहीं? क्या आने वाले एपिसोड में और क्या खास होगा? तो चलिए सारी बातें बताते हैं आपको, लेकिन उससे पहले आप सब एक लाइक जरूर कर दीजिएगा ताकि हमें अप्रिसिएशन मिलते रहे और हम आपको ऐसे ही रियल और इंटरेस्टिंग अपडेट प्रोवाइड कराते रहें। और आपको अगर चाहिए छोटी छोटी अपडेट kumkum bhagya से रिलेटेड तो सब्सक्राइब करना मत भूलना ishani videos को। आने वाले एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा कि यहां पर काफी ज्यादा गुस्से में है प्रज्ञा, और प्रज्ञा के सामने सिर्फ एक ही बात सामने आ रही है कि आखिर में मिस्टर मेहरा ने गलत किया तो किया, अब उनसे वो मिलने के लिए जा रही है। लेकिन यहां पर आप सबके सामने एक और सबसे बड़ा ट्विस्ट आएगा, जहां पर आपको देखने को मिलेगा कि यहां पर अब मिस्टर मेहरा को काफी ज्यादा यहां पर खरी खोटी सुनाने वाली है, लेकिन प्रज्ञा जाएगी उसके ऑफिस में और यहां पर उसे यह नहीं पता कि मिस्टर मेहरा कोई और नहीं बल्कि यहां पर वो है अभी। और यहां पर एक सबसे बड़ा सीक्वेंस आने वाला है, आपको देखने को मिलेगा कि यहां पर प्रज्ञा की मुलाकात होगी सिर्फ यहां पर उस लॉयर से जिसको बुलाया गया है अभी के द्वारा। लेकिन अभी अब छुड़ाने वाला है यहां पर प्राची को और उसके साथ साथ बेल और बाकी सब कुछ यहां पर वो करवाने की कोशिश करने वाला है। और उसके बाद में एक बार फिर से अभी और प्रज्ञा दोनों आमने सामने आएंगे पुलिस स्टेशन के दौरान। अब यहां पर कहानी में सबसे बड़ा ट्विस्ट आएगा, वो भी माया से रिलेटेड। अब माया ऐसा क्या करने वाली है, क्योंकि अगर ये कर दिया माया ने तो पूरी तरह से सबकी जिंदगी बदल जाएगी। तो चलिए उसके बारे में आपको बताते हैं बोनस पॉइंट के तौर पर। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। आपको आने वाले एपिसोड में देखने को मिलेगा कि किस तरह से यहां पर माया और उसके बाद में यहां पर रणवीर दोनों एक दूसरे के आमने सामने फिर से आते हैं और माया की तरफ से सबसे बड़ी साजिश रची जाती है कि उन दोनों की शादी जल्दी से जल्दी करवा दी जाए। अभी यहां पर प्राची जेल में है जो कि बीच में नहीं आएगी, लेकिन यहां पर रिया के सामने सबसे बड़ी मुसीबत खड़ी हो जाएगी। इसकी डिटेल वीडियो कल आपको देखने को मिल जाएगी। तो कितने ज्यादा एक्साइटेड आप ये सब देखने के लिए कमेंट करके जरूर बताना और एक लाइक जरूर कर दीजिएगा ताकि हमें अप्रिसिएशन मिले और हम आपको ऐसी रियल और इंटरेस्टिंग अपडेट प्रोवाइड कराते रहें। Thank you.